हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका MerAyurved चैनल पर। आज हम बिलाल रिसर्च बुक की सीरीज़ का चैप्टर नंबर एट शुरू करते हैं। चैप्टर नंबर सेवन तक सब कंप्लीट हो चुका है। चैप्टर नंबर एट है लिटरेरी रिसर्च। इस चैप्टर में हम manuscriptology यानी मैन्यूस्क्रिप्ट्स के बारे में पढ़ेंगे, उनको प्रिजर्व या कंजर्वेशन उनकी कैसे करनी है वो देखेंगे, और कैटलॉगिंग के बारे में पढ़ेंगे कि अगर आपने मैन्यूस्क्रिप्ट्स किसी लाइब्रेरी में रखी है या फिर कहीं भी किसी भी प्लेस पे मैन्यूस्क्रिप्ट्स रखी हैं तो उनकी कैटलॉगिंग कैसे की जाएगी। और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो इस चैप्टर का है वो है डाटा माइनिंग, तो हम इस चैप्टर में डाटा माइनिंग भी पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले introduction to manuscriptology definition. The word manuscript evolve from Latin word manuscriptus meaning written by hand. तो जो हाथ से लिखा गया है वो मैन्यूस्क्रिप्ट है। Manu is hand and scriptus is to write. तो आप सबको पता ही होगा मैन्यूस्क्रिप्ट्स क्या होती हैं। जो पुराने जैसे ताड़पत्र वगैरह पे जो ऋषि मुनियों ने जो भी चीज़ें लिखी थी उनको हम मैन्यूस्क्रिप्ट्स बोलेंगे। So manuscripts are the original text और scripts that were manually written. तो हाथ से जो चीज़ लिखी गई थी वो हमारी मैन्यूस्क्रिप्ट्स कहलाई जाएंगी। अब manuscriptology क्या होगा? स्टडी ऑफ मैन्यूस्क्रिप्ट जो होगी वो manuscriptology कहलाती है। Manuscriptology means science of manuscripts in which editing of the work is given supreme importance. अब देखिए, आपके पास कोई ओरिजिनल टेक्स्ट है बहुत साल पुराना, बहुत हज़ारों साल पुराना, जो हैंड रिटन है किसी भी आचार्य ऋषि कोई भी चीज, किसी भी जो आपके इंटेलेक्चुअल पर्सन है उनके द्वारा, तो वो हमारी मैन्यूस्क्रिप्ट कही जाएगी। तो मैन्यूस्क्रिप्ट की एडिटिंग मतलब कोई जो अगर उसका भाग गुम हो गया है उसको उसमें ऐड करना, या फिर कुछ आपको लग रहा है कि इसमें कोई वर्ड मिसिंग है उसको एडिट करना, तो वो सारा जो वर्क है वो भी हमारा manuscriptology में आता है। Editing of the work means reconstruction of the text nearest to the author's autograph work on the basis of evidences. जैसे हमारी संहिताएं जो हैं, चरक संहिता को uh, जो है दृढ़बल ने पूरी पूरित किया था, तो वो ही हम वो है हमारा एडिटिंग। मतलब जो आपका जो लिख के जो हैंड रिटन जो मटेरियल है, अगर उसका कोई भी पोर्शन अगर गुम हो गया है या आज अवेलेबल नहीं है तो उसका रिकंस्ट्रक्शन करना, या फिर कोई पेज अवेलेबल नहीं है उसको रिकंस्ट्रक्ट करना, तो वो भी हमारा आ जाता है manuscriptology में। That is reading available in the existed copy, copies in the form of manuscript, quotation, translation, summaries, adaptation and research articles. तो आप देख लीजिए इसमें नीचे राइटिंग टूल्स भी लिखे लिखी हुई है। जैसे लेख्य सामग्री क्या थी हमारी, पाम लीव्स जिस पे हम लिखा करते थे, मतलब हम नहीं आचार्य लिखा करते थे, तालपत्र, भुर्जपत्र, पेपर और स्टोन्स, या फिर मेटल सरफेस हो गया, वुडन शीट्स हो गई, या फिर हंसी पत्र हो गया, यानी बार्क ऑफ अगरू। तो लेख्य सामग्री क्या थी, किस चीज़ से लिखते थे, जैसे कंट, कांट, कंट, पिकॉक फेदर, ब्रश या पेंट। ठीक है, अब देखिए स्क्रिप्ट्स यूज इन मैन्यूस्क्रिप्ट। तो स्क्रिप्ट जो थी वो पुराने आ, मतलब कौन सी भाषा उन्होंने यूज़ करी थी लिखने आ, लिखी थी जब मैनु मैन्यूस्क्रिप्ट्स, तो उसके बारे में बता रखा है। The most common language used in Vedic period was Sanskrit. तो जिस टाइम पे जो मैन्यूस्क्रिप्ट लिखी गई है उस टाइम पे जो लैंग्वेज यूज जो कॉमन थी उसी में वो लिखी गई है। जैसे ब्राह्मी और खारोष्ट्री भी थी, तो उसमें भी आपको बहुत सारी इंडियन स्क्रिप्ट्स या मैन्यूस्क्रिप्ट्स मिल जाएंगी जो ब्राह्मी और खारोष्ट्री में लिखी हैं, बाकी आपको संस्कृत में भी मिल जाएंगी। अब स्कोप क्या है इसका, On the basis of these manuscripts, मतलब मैन्यूस्क्रिप्ट्स अगर आपके पास हैं तो उसका स्कोप क्या है। अगर आप manuscriptology पढ़ते हैं या फिर इनका एडिटिंग या इनको कंजर्व करके रखते हैं तो फिर उसका स्कोप क्या है। तो preserve these manuscripts for future generation and research. जैसे आप देखिए हमारे चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, जो पहले चरक और सुश्रुत जी लिख के गए थे, वो हमारे पास आज भी मतलब उसके उसको पूरित करके, मतलब उसको पूरा सा अच्छा उसका सारी इधर उधर से सारा डाटा पूरा दोबारा से एडिट करके या फिर कलेक्ट करके जो पहले गुम हो चुका था, तो वो हमारे जो हमारे अब काम आ रहा है या फिर हम उस पर रिसर्च कर रहे हैं, तो उस इसलिए हमने उस चीज़ को प्रिजर्व करके रखा। Critical analysis and preservation of manuscript play significant role in literary research, specially in the field of Ayurveda. आप उस चीज़ को एनालाइज कर सके, प्रिजर्व कर सके आपके पुरानी मैन्यूस्क्रिप्ट्स को, स्पेशली आयुर्वेदा के फील्ड में बहुत इंपॉर्टेंस रखता है ये। मैन्यूस्क्रिप्ट्स कंटेन नॉलेज अबाउट, जैसे मैन्यूस्क्रिप्ट्स में history, culture, mathematics, astronomy, philosophy, medicine etcetera, ये सारी इन सब चीज़ों की मैन्यूस्क्रिप्ट्स आपके पास अगर अवेलेबल है तो ये बहुत ज़्यादा आपके रिसर्च में या फिर आपके नॉलेज गेन करने में हेल्पफुल होती है। तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ आयुर्वेदा की मैन्यूस्क्रिप्ट्स हमारे पास अवेलेबल है, हमारे पास बहुत सारी मैन्यूस्क्रिप्ट्स अवेलेबल है जो पुरानी जैसे स्टोन्स पे लिख गए थे या फिर कोई कॉइन पे कुछ लिख के गए हों, या जैसे हड़प्पा संस्कृति के को, कोई लोग कहीं पे कुछ लिख गए, कोई पेंटिंग बना गए कोई स्टोन पे, या फिर कुछ भी कोई लिख के गए हैं, अपनी जो उनकी जो स्क्रिप्ट यूज़ करते थे, अपनी जो भाषा यूज़ करते थे, वो सारा आज हमें काम आती है हिस्ट्री को जानने के लिए, कल्चर को जानने के लिए, फिलोसफी को जानने के लिए, या फिर अगर हेल्थ, हेल्थ, हेल्थ फील्ड से रिलेटेड है तो मेडिसिन वगैरह को जानने के लिए भी वो इम्पॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट पेज पर आ जाइए 126, लास्ट में देखिए इसमें कलेक्शन, कंजर्वेशन एंड कैटलॉगिंग है कि आप मैन्यूस्क्रिप्ट को कैसे कलेक्ट करेंगे। अगर कलेक्ट हो गई है, आपको मैन्यूस्क्रिप्ट मिल चुकी है तो उसको कंजर्व कैसे करेंगे, आपने कंजर्व कर लिया तो उसके बाद उसको कैटलॉगिंग कैसे करेंगे। अब देखिए on the basis of these published catalogues और check list of Sanskrit medical manuscript were published by Central Council of Research in Indian Medicine in 1972। अब जैसे हमारे पास बहुत सारी मैन्यूस्क्रिप्ट्स आपको मिल चुकी हैं, आपके पास अवेलेबल है, वो आपने एक लाइब्रेरी में रख दी है, तो एक चेकलिस्ट बनाई गई थी Central Council of Research in Indian Medicine 1972 में, ताकि उनका एक कैटलॉग तैयार हो जाए। कैटलॉग मतलब होता है चेकलिस्ट कि आपकी ये चीज़ कहाँ रखी हुई है या फिर ये चीज़ आपको कहाँ मिलेगी, तो वो होती है हमारी कैटलॉगिंग। और ये किसके एफर्ट से हुआ था? डॉक्टर बी रामा राव की वजह से। He had referred about 25 catalogues published at different libraries. उन्होंने क्या करा था, 25 कैटलॉग्स रेफर करे थे जो कि अलग-अलग लाइब्रेरीज में पब्लिश हुए थे। अब सोर्सेज ऑफ आयुर्वेदिक मैन्यूस्क्रिप्ट क्या था, जैसे बहुत सारे सोर्सेज दे रखे हैं उन्होंने कि आयुर्वेदिक मैन्यूस्क्रिप्ट कहाँ कहाँ पे रखी हुई हैं, जैसे सरस्वती भवन लाइब्रेरी में रखी हुई हैं, आ, ये 1971 में बनारस में ओल्डेस्ट मैन्यूस्क्रिप्ट लाइब्रेरी है इंडिया की। ऐसे करके सत्रह जो आपके इंस्टीट्यूट्स दे रखे हैं अलग-अलग कि कहाँ पर आपको मैन्यूस्क्रिप्ट मिलती है, जैसे ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट मैसूर में छियासठ हज़ार मैन्यूस्क्रिप्ट्स अवेलेबल हैं वहाँ पर।
अब देखिए जैसे छियासठ हज़ार मैन्यूस्क्रिप्ट्स वहाँ पर अवेलेबल है तो इनकी कैटलॉगिंग होती है अलग अलग। जैसे आप लाइब्रेरी में जाते हैं अपनी, तो वहाँ पर फिजियो की बुक, फिजियो की बुक्स, बुक्स का अलग रैक होगा, वहाँ पे फिजियो की सारी बुक रखी होंगी, सारी रेफरेंस बुक रखी होंगी। फिर एनाटमी का अलग रैक होगा, फिर आपकी चरक संहिता का जो होगा वो रैक अलग होगा, मेडिसिन का रैक अलग होगा, सर्जरी का रैक अलग होगा। तो ऐसे करके जो रैक्स, मान लीजिए जो रैक्स अलग अलग हैं, अब जो आपका लाइब्रेरियन है उसको सब चीज़ें पता रहती हैं कि रैक नंबर वन में एनाटमी की बुक है और रैक नंबर टू में हमारी फिजियो की बुक्स हैं, रैक नंबर फोर में हमारी Kayachikitsa की बुक्स हैं। तो ये जो चीज़ है नंबरिंग करना और इनको एक मतलब अलग अलग जो उसमें डिवाइड कर देना सबको, तो इसको हम बोलेंगे कैटलॉगिंग। तो ऐसी छियासठ हज़ार मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं। जैसे अगर कोई एक जैसे मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं, मान लीजिए एक फील्ड से रिलेटेड है, तो उनको एक जगह रख के कैटलॉगिंग कर दी गई कि मतलब इस तरफ ये वाली जो है मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं, या फिर उसका एक डाटा तैयार कर दिया गया जो मान लीजिए आपको गेट पे ही दिख जाएगा। जैसे मैप होता है, आप किसी बड़े इंस्टीट्यूट में जाते हैं तो उसके गेट पे मैप लगा होता है कि इधर एडमिन ब्लॉक होगा और इधर आपका एग्जामिनेशन ब्लॉक होगा, इधर आपकी क्लासेस लगती हैं, उधर हॉस्पिटल है। तो ऐसी इसी टाइप से अगर आप manuscriptology में या फिर मैन्यूस्क्रिप्ट जहाँ पर रखी हैं, अगर आप उनकी लाइब्रेरी में जाएंगे तो आपको एक मैप जो है प्रिपेयर करके मिल, मिलेगा, उसी को हम कैटलॉगिंग बोलते हैं कि आपकी ये मैन्यूस्क्रिप्ट यहाँ पे रखी होगी या फिर ये यहाँ पे रखी होगी। तो कैटलॉगिंग के भी अलग अलग टाइप है, वो हम आगे देखते हैं। Nature of manuscripts collection in India, जैसे लार्ज लार्ज कलेक्शन होता है more than ten thousand manuscript bundle. अब मान लीजिए लार्ज कलेक्शन किसको कहेंगे, जहां पर दस हजार मैन्यूस्क्रिप्ट के बंडल हों। मीडियम कलेक्शन कहेंगे दो हज़ार से दस हज़ार, और स्मॉल कलेक्शन होता है हमारा जीरो से दो हज़ार। मिक्स्ड कलेक्शन वेरियस टाइप, अलग अलग टाइप की मैन्यूस्क्रिप्ट अगर आपके पास है। एक्सक्लूसिव कलेक्शन होता है कि एक पर्टिकुलर टाइप की आपके पास, जैसे आपके पास सारी जो है ayurveda की मैन्यूस्क्रिप्ट है तो हो गया हमारा एक्सक्लूसिव कलेक्शन। सेक्रेड कलेक्शन, जैसे आपके पास कोई रिलीजियस है, रिलीजियस कोई मैन्यूस्क्रिप्ट है वो हो गई। एकेडमिक कलेक्शन, जैसे यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी और म्यूजियम की कोई मैन्यूस्क्रिप्ट्स है, मान लीजिए बहुत ही पुरानी पुरानी चीज़ है, जैसे नालंदा की है, तक्षशिला की है, उनके बारे में आपको कुछ मिलता है या फिर उनका कुछ लिखा हुआ कुछ मिलता है, तो हमारा एकेडमिक कलेक्शन में आएगा। रिचुअल वर्शिप कलेक्शंस हो गई, private collection, trust, museum, libraries. तो ये नेचर ऑफ मैन्यूस्क्रिप्ट कलेक्शन है। अब नेक्स्ट पेज पर आ जाइए, one twenty eight, conservation of manuscript. Conservation मतलब आपको कैसे प्रिजर्व करके रखना है, आपको मैन्यूस्क्रिप्ट मिल चुकी है, उसके बाद आप उसकी देखभाल कैसे करेंगे वो देखना है। एनी डायरेक्ट और indirect action on a damaged और अनडैमेज्ड मैन्यूस्क्रिप्ट और collection of manuscript aimed at enhancing the life of manuscript can be termed as conservation. आपको मैन्यूस्क्रिप्ट मिल गई है, आप उसकी एज को कैसे बढ़ाएंगे, मतलब उसको कैसे प्रिजर्व करके रखेंगे ताकि उसका लाइफ स्पैन बढ़ जाए, उसी को हम बोलते हैं कंजर्वेशन। अब जैसे इसमें डेटोरिएटिंग फैक्टर्स लिखे हैं, जैसे मान लीजिए डेटोरेटिंग फैक्टर्स मतलब कि आपकी मैन्युस्क्रिप्ट को किस तरीके से हानि पहुँची, पहुँच चुकी है पहले से या फिर पहुँच सकती है। जैसे ह्यूमन फैक्टर्स हो गए, प्रोफेशनल एपैथी एंड केयरलेसनेस, आप कोई मतलब केयरलेस हो गए अपनी मैन्युस्क्रिप्ट को लेके, आपने ध्यान नहीं रखा। Public apathy and carelessness, apathy मतलब आप उससे इमोशनली जुड़े हुए नहीं है, आपके पास कोई उसके लिए पैथी नहीं है, मतलब इमोशंस नहीं है। मान लीजिए आपके पास कोई ऐसी मैन्युस्क्रिप्ट है जो आपके काम की नहीं है, आप ज़्यादा धार्मिक नहीं है और आपके पास रिलीजियस मैन्युस्क्रिप्ट है, तो आप उसकी इतनी केयर नहीं करेंगे। लेकिन अगर आपके साथ उसके इमोशंस जुड़े हैं तो आप उस मैन्युस्क्रिप्ट को बहुत अच्छे से कंजर्व करके रखेंगे। नेचुरल फैक्टर जैसे fire, water, dust, natural calamities, environmental pollution, तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये हमारी कंजर्वेशन में प्रॉब्लम करते हैं या फिर इनकी वजह से जो है मैन्युस्क्रिप्ट जो है वो डैमेज हो जाती हैं। अब method for preservation of manuscript, इसमें दो टाइप के मेथड्स आएँगे। एक तो ट्रेडिशनल प्रिजर्वेशन मेथड जो हम पुराने टाइम में यूज़ करते थे और एक आएगा अभी जो हम रिसेंटली यूज़ करते हैं प्रिजर्व करने के लिए। तो ट्रेडिशनल प्रिजर्वेशन मेथड जैसे आपने before writing a leaf it is buried और इन मड और boiled in water to protect it against germs. तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप थोड़ा सा देख लीजिए कि जैसे uh, कोई पत्ते पे कुछ लिखने वाला है, कोई आचार्य ऋषि या फिर कोई भी जो मैन्युस्क्रिप्ट लिख रहा है, वो अगर पत्ते पे लिख रहा, उस टाइम पे लिखता था तो उसको क्या मड में या उसको उसको बरी कर देता था, मतलब दबा देता था, या फिर बॉइल्ड वाटर में उसको अच्छे से साफ करता था ताकि उस पर जर्म्स वगैरह ना लगे, कोई माइक्रोब्स ना लगे जो पत्ते को ख़राब कर दे और उनकी मैन्युस्क्रिप्ट ख़राब हो जाए। जैसे इसमें देखिए third point, ancient acharyas use technique like नींब पत्र, पिकॉक फेदर, सर्प निर्मुख etcetera in between the papers, मतलब पेपर्स के बीच में आपने कुछ रख दिया जैसे कि कीड़े ना लगे। जैसे अपन आजकल क्या करते हैं, नेप्थलीन बॉल्स रख देते हैं, जैसे कपड़ों में नेप्थलीन बॉल्स रख देते हैं, तो उससे क्या होता है कि कपड़ों में कीड़े ना लगे, तो वो हम हम कंजर्व कर रहे हैं अपने कपड़ों को, या फिर लौंग रख देते हैं। तो ये वाले जो चीज़ें हैं तो ऐसी पहले यूज़ करते थे, जैसे नीम पत्र रख दिया पे, पेजेस के बीच में, पिकॉक का फैदर रख दिया पेजेस के बीच में ताकि उसमें कीड़े ना लगे और वो सालों साल तक प्रिजर्व करके रखी जा सके। तो ऐसी बहुत सारे मेथड्स इसमें दे रखे हैं ट्रेडिशनल प्रिजर्वेशन मेथड्स। तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जिसका इंटरेस्ट है इनको पढ़ने में वो पढ़ सकते हैं। अब देखिए लेटेस्ट मेथड्स जो हम आजकल यूज़ करते हैं, जहाँ पे मैन्युस्क्रिप्ट्स रखी हुई हैं, मान लीजिए किसी लाइब्रेरी में मैन्युस्क्रिप्ट्स रखी हुई हैं, तो लेटेस्ट मेथड हम क्या यूज़ करेंगे, जैसे एयर कंडीशन रूम हो गए, या फिर जहाँ पर फ्रेश एयर आती हो, एडुकेट लाइट हो, मॉइस्चर कंटेंट जहाँ पे कम हो, मतलब जर्म्स मॉइस्चर की वजह से ना लगे, बैक्टीरिया ग्रोथ ना हो, तो ऐसी कंडीशन में हम अपनी मैन्युस्क्रिप्ट को रखेंगे, पेस्ट कंट्रोल कराएंगे और पेपर को सॉफ्ट, मतलब मान लीजिए कोई आप बार बार देखनी पड़ती है मैन्युस्क्रिप्ट, ऐसा नहीं कि आपने लाइब्रेरी में रख दी और आपकी वो आपका काम खत्म हो गया, वहाँ पे आपने एसी लगवा दिया, काम खत्म हो गया, ऐसा नहीं है। आप अपनी उसको प्रिजर्व करने के लिए, कंजर्व करने के लिए हर हफ्ते हर महीने मैन्युस्क्रिप्ट्स को देखेंगे, उनके पेपर को साफ करेंगे ब्रश वगैरह से और पेस्टिसाइड्स को अप्लाई करेंगे।
अब जैसे कोई मैन्युस्क्रिप्ट का कोई पेपर कोई पेपर कट गया है या फिर एक दूसरे चिपक गया है तो उनके बीच में टिश्यू पेपर रखना, तो ये वाली चीज़ करनी है। जैसे बटर पेपर रख देना, ओल्ड पेज कोई हो गया तो उन दोनों के बीच में बटर पेपर रख देना ताकि वो आगे चिपके ना। ग्लास रैक्स या एल्यूमिनियम शेल्फ का यूज़ कर सकते हैं स्टोरेज के लिए। जैसे आपने हॉलीवुड मूवीज में देखा होगा, वो बुक्स बुक्स रखते हैं बहुत पुरानी अपनी द मम्मीज वगैरह में ऐसे करके, तो वो ग्लास के रैक में बहुत पुरानी पुरानी उनकी बुक रखी होती हैं। जैसे द मम्मी में उनकी वो काला जादू और ये टाइप वाली जो बुक्स थी, मैंने जो बहुत ही हैंड रिटन जो चाइनीज़ लैंग्वेज टाइप था कुछ इजिप्शियन लैंग्वेज, तो उसको ग्लास रैक में या फिर उसको बहुत अच्छे से प्रिजर्व करके रखा था, तो उसी टाइप से रख सकते हैं आज के टाइम में। या फिर हम लैमिनेट कर सकते हैं जो हमारी मैन्युस्क्रिप्ट हमें मिली, कोई ताड़पत्र मिला हो, कोई पेपर पे लिखा मिला हो, उसको हम उसको क्या लैमिनेट करा सकते हैं। जैसे सेलुलोज एसिटेट और पॉलीथीन फॉइल से हम उसको मान ली, ये क्वेश्चन आ सकता है कि आप लैमिनेशन के लिए क्या यूज़ करेंगे, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी ध्यान रखिएगा कि लैमिनेशन के लिए हम सेलुलोज एसिटेट या फिर पॉलीथीन फॉइल का हम यूज़ करेंगे। फिर मॉडर्न टेक्निक आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे आपको कोई मैन्युस्क्रिप्ट मिली, आप उसको वो बहुत ही बुरी हालत में है, आप उसको ज़्यादा दिन तक प्रिजर्व या कंजर्व नहीं कर पाएंगे, तो आपको जीरोक्स या फोटोकॉपी उसकी निकलवा के रख लेनी चाहिए ताकि वो आगे हम हमारे काम आए, नॉलेज को डिस्ट्रीब्यूट करने में काम आए। उसको स्कैन कर सकते हैं, माइक्रो फिल्मिंग कर सकते हैं उसकी, या फिर डिजिटलाइजेशन ऑफ मैन्युस्क्रिप्ट ट्रांस, ट्रांसलिटरेशन, मतलब आप उसको डिजिटलाइज कर सकते हैं। फिर कैटलॉगिंग आ गया, आप देखिए कैटलॉगिंग कैसे करेंगे हम मैन्युस्क्रिप्ट की। Cataloguing means to classify and arrange the data serially. This helps in easy search in short period of time. अब आपके पास कैटलॉग नहीं होगा, आपको एक लाइब्रेरी में छोड़ दिया जाएगा कि जाइए आप अपनी आयुर्वेद की मैन्युस्क्रिप्ट ढूंढ लीजिए। तो ऐसे आप नहीं ढूंढ पाएंगे जब तक कि आपके पास एक रोड मैप ना हो किसी चीज़ का कि आपको इस रो में जाना है, इस वाली रैक को देखना है, इस रैक में भी आपको थर्ड शेल्फ देखना है, तो उसमें आपको आयुर्वेद की जो है आपकी सारी नॉलेज मिल जाएगी या फिर आयुर्वेद की आपकी सारी मैन्युस्क्रिप्ट मिल जाएगी। तो उससे आपका टाइम बचता है। और इसका मतलब और मतलब क्या हुआ, इसका रोड मैप जो है वो है हमारी कैटलॉगिंग। तो कैटलॉगिंग का मतलब होता है क्लासीफाई और अरेंज करना डाटा को serially. In ancient time Nighantu are such type of catalogues. जो निघंटू थे वो इस टाइप के कैटलॉग्स थे, जैसे कि आपने निघंटू में देख लिया और आपको सारी चीज पता चल जाती थी कि ये चीज हमें कहाँ मिलेगी। अब प्रिपरेशन ऑफ कैटलॉग, कैटलॉग कैसे तैयार किया जाएगा? Catalogue can be prepared by three type. सबसे पहले कार्ड टाइप, कि कार्ड बन जाए एक, ठीक है, easy for handling, arranging and storing. Separate card is needed for separate manuscript and require some space. अब मान लीजिए आपके पास बहुत सारी मैन्युस्क्रिप्ट है, मान लीजिए सौ मैन्युस्क्रिप्ट है, आपने सबके सौ के सौ अलग अलग कार्ड बना दिए। कार्ड में आपने लिख दिया कि इस शेल्फ में इस रो में रखी है, इस शेल्फ में इस रो में रखी है, तो सौ कार्ड आपने अलग अलग रखे हुए हैं। जो भी आपको बोलेगा कि हमें आयुर्वेद वाली चाहिए या फिर इस वाली चाहिए, तो आपको कार्ड उठा के दे देगा। तो कार्ड में आपको सारा लिखा हुआ मिल जाएगा कि आप इस तरफ जाइए और आपको आपकी मैन्युस्क्रिप्ट मिल जाएगी।
लेकिन इसमें क्या होता है, आपका स्पेस ज़्यादा लगता है कि मतलब आपको सौ के सौ कार्ड रखने हैं, कहीं पे अगर सौ मैन्युस्क्रिप्ट है। अब जैसे हमने पीछे पढ़ा था कि वहाँ पर मैसूर में छियासठ हज़ार मैन्युस्क्रिप्ट है, तो छियासठ हज़ार कार्ड हम बना के रखें, फिर उसमें से आपको छांट के दिया जाए कि आयुर्वेद का ये है और आप यहाँ जाके ढूंढ लीजिए, तो उसमें आपको टाइम भी ज़्यादा लगता है और स्पेस भी बहुत ज़्यादा रिक्वायर होती है ऐसी टाइप की कैटलॉगिंग के लिए। फिर आता है book type. Many copies can be placed in small place, but in case of change of information addition of book is problematic. अब मान लीजिए आपने कार्ड नहीं रखा, आपने एक रजिस्टर में सारी चीज़ नोट करके रख ली कि ये चीज़ यहाँ रखी हुई है, लेकिन अगर मान लीजिए आपको कोई जगह चेंज करनी हो, किसी मैनुस्क्रिप्ट को आ, आपको शेल्फ चेंज करना हो, मान लीजिए आपको जो फोर्थ नंबर ऑफ शेल्फ है उसको उसको ख़राब हो गया, आपने उसकी जो उसकी मैनुस्क्रिप्ट थी वो सारी आपने रिप्लेस कर दी टू नंबर शेल्फ में, या फिर उनको डिवाइड कर दिया दो में और पाँच में, तो अब आपका क्या होगा, रजिस्टर पूरा खराब होगा, आपको रजिस्टर में दोबारा कैटलॉगिंग करनी पड़ेगी, दोबारा एंट्री करनी पड़ेगी। तो इसलिए अगर आपकी कोई इन्फॉर्मेशन चेंज होती है तो वो आपके लिए प्रॉब्लम हो जाता है बुक टाइप में। फिर आता है sheet form. Sheet form is portable and flexible, it can be damaged easily. Sheet form क्या होती है, वो पोर्टेबल होती है, मतलब आपने किसी शीट, मान लीजिए रजिस्टर पे ना लिख के किसी शीट पे लिख लिया आपने, लेकिन वो जल्दी गुम हो जाएगी या फिर डैमेज हो जाएगी या फिर आ, कुछ भी हो सकता है कि आ, शीट आपको कहीं गुम हो गई, इस टाइप से हो जाता है। तो शीट फॉर्म भी इतना आ, अच्छा कैटलॉगिंग का मेथड नहीं है। तो तीन टाइप के पढ़े हमने method, card type, book type और शीट फॉर्म। अब देखिए स्टैंडर्ड फॉर्मेट ऑफ कैटलॉगिंग। अब मान लीजिए आपने कोई सा भी आपने यूज़ कर रखा है, कोई सा भी कैटलॉगिंग मेथड आपने यूज़ कर लिया, तो उसमें आप कैटलॉग में लिखते क्या क्या है। सबसे पहले सीरियल नंबर और डेट लिखेंगे, टाइटल ऑफ वर्क, मान लीजिए आयुर्वेद पे कोई काम है, ठीक है, तो आप आयुर्वेद लिख देंगे, या फिर अगर आपको आयुर्वेद पे भी स्पेसिफिक कोई मैन्युस्क्रिप्ट मिली है तो आप वो लिख सकते हैं। फिर नेम ऑफ इंस्टीट्यूट या इंडिविजुअल, मान लीजिए आप कोई इंस्टीट्यूट से किसी कहीं से वो मैन्युस्क्रिप्ट आई है तो आप उसका लिख सकते हैं, या फिर किसी की वो है तो आप जैसे चरक की है तो आप इंडिविजुअल का नाम लिख सकते हैं। Accession number, serial number given by the institute. अब जो आपका लाइब्रेरी जिस इंस्टीट्यूट के अंडर में चल रही है वहां से जो आपको सीरियल, जो सीरियल नंबर मिल रहा है वो आप कैटलॉगिंग में लिखेंगे, कार्ड में। ऑथर लिखेंगे कि कौन ऑथर है, whether work is published, whether critically edited, name of commenter, material, size of manuscript, script क्या है इसकी, लैंग्वेज क्या लिखी गई है, कंडीशन और एज क्या है मैन्युस्क्रिप्ट की, एक्सटेंट क्या है, मतलब एक कंप्लीट है कि इनकम्प्लीट है, नंबर ऑफ लीव्स, मतलब नंबर ऑफ लीव्स भी आपको लिखने पड़ते हैं मैन्युस्क्रिप्ट के कैटलॉगिंग में, कि क्योंकि कई बार क्या होता है कि जो लोग मैन्युस्क्रिप्ट को देखने जाते हैं, जो लोग पढ़ने जाते हैं, तो लीव्स इतने आ, इतने पुराने हो चुके होते हैं या फिर इतने ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके होते हैं, तो कई बार क्या क्या होता है कि लीफ जो है फट फुट फट जाता है, या फिर आपने रखते वक्त कहीं वो छूट गया मैन्युस्क्रिप्ट से, जो जो मैन्युस्क्रिप्ट के अंदर जो इंक्लूड था वो हट गया, तो इसलिए आपको नंबर ऑफ लीव्स लिखने भी जरूरी है, नंबर ऑफ लाइन्स पर पेज लिखनी जरूरी है, क्योंकि पे, पेज का कोई हिस्सा भी गायब हो सकता है, तो आपको लाइंस पर पेज लिखनी जरूरी है, लेटर्स पर लाइन लिखने जरूरी हैं, स्क्रिप्ट, कोलोफोन और इवेल्युएशन। तो ये सारी चीजें हैं जो आप कैटलॉगिंग में या फिर फॉर्मेट क्या होता है कैटलॉग का वो देखेंगे।
Class number, cost, source, place of manuscript, status, जैसे परचेज है, डोनेशन है, मतलब लाइब्रेरी ने खुद खरीदी है मैन्युस्क्रिप्ट या कोई डोनेट करके गया है, या फिर कोई भी अदर रिमार्क आप इसमें लिख सकते हैं। अब देखिए descriptive catalogue contains two section. First section gives general information about manuscript such as author, condition of manuscript like complete और इनकम्प्लीट। अब जो हमारा डिस्क्रिप्टिव कैटलॉग होता है, मतलब जिसमें आप कैटलॉग में पूरा डिस्क्राइब करेंगे अपनी मैन्युस्क्रिप्ट को, तो उसमें दो सेक्शन होंगे। फर्स्ट सेक्शन में क्या होगी, जनरल इन्फॉर्मेशन होगी, जैसे ऑथर कौन है या फिर कंडीशन क्या है मैन्युस्क्रिप्ट की, कंप्लीट है कि इनकम्प्लीट है। सेकंड में क्या होगा, gives the content summary of manuscript, मतलब मैन्युस्क्रिप्ट की पूरी समरी आएगी, वो आएगी सेकंड सेक्शन में। जैसे first two lines of content and last few lines of content are given for better comparison of two or many manuscript for the same type. अब क्या जो आपके शुरू की दो, जो दो लाइनें हैं मैन्युस्क्रिप्ट की वो और लास्ट की दो लाइनें हैं वो आपके सेकंड सेक्शन में आप इंक्लूड कर सकते हैं, वो लिख सकते हैं कि सूत्र, सूत्र एक, एक नंबर से सूत्र ग्यारह नंबर तक उन दोनों सूत्र को लिख दीजिए, इस मैन्युस्क्रिप्ट में लिखा हुआ है। तो उससे क्या होगा कि आप ग्यारह के आगे ढूंढने का, ढूंढना चाहते हैं तो आप दूसरी मैन्युस्क्रिप्ट देखेंगे या फिर आप कंपेरिजन भी कर सकते हैं दो मैन्युस्क्रिप्ट के। अब है catalogue of catalogue. Catalogue of catalogue का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए हमने कार्ड टाइप करा था, ठीक है, कार्ड टाइप में क्या था, आपने छियासठ हज़ार मैन्युस्क्रिप्ट का मैंने जैसे एग्जांपल दिया था, तो आपने छियासठ हज़ार कार्ड बनाए। अब जो छियासठ हज़ार कार्ड है, अगर आपसे कोई लाइब्रेरियन से पूछेगा कि हमें आयुर्वेद वाला जो कैटलॉग है वो दे दो, मतलब आयुर्वेद वाला कार्ड दे दो, हम देख लेंगे कि आयुर्वेद वाली मैन्युस्क्रिप्ट कहाँ रखी है। अब वो छियासठ हज़ार में से पहले ढूंढेगा कि आयुर्वेद का कौन सा कार्ड है, तो इससे अच्छा है कि वो कैटलॉग की भी कैटलॉगिंग कर ले। जैसे उसने अपने अपने ड्रॉर ड्रॉर में आपके वो रख, रखे हुए हैं कार्ड, तो वो ड्रॉर डिवाइड कर ले, या तो ड्रॉर वन में आपको हेल्थ से रिलेटेड मिलेगी, ड्रॉर टू में आपको रिलीजन से रिलेटेड मैन्युस्क्रिप्ट मिलेगी, ड्रॉर थ्री में आपको कोई साइंस से रिलेटेड आपको जो है कैटलॉग मिलेंगे, कार्ड मिलेंगे। तो इस तरीके से भी डिवाइड कर सकते हैं। फिर आगे भी डिवाइड कर सकते हैं, जैसे ड्रॉर वन में अगर आयुर्वेद से रिलेटेड है तो आयुर्वेद को भी फर्दर डिवीजन कर सकते हैं कि ड्रॉर में राइट साइड में जो होगी वो जो है हमारी लिटरेरी वाली होगी, मतलब जो प्रिंसिपल्स ऑफ आयुर्वेद हैं उनके बारे में मैन्युस्क्रिप्ट है, और जो बिड मतलब जो मिडिल लाइन है उसमें आपका जो है पूरा Kayachikitsa या फिर मेडिसिन के बारे में, और जो लास्ट वाली लाइन में उसमें पूरा सर्जरी वाली मैन्युस्क्रिप्ट है। तो ऐसे करके कैटलॉगिंग, कैटलॉग की भी कैटलॉगिंग कर सकते हैं। इसमें देखिए C C R S also prepared and published huge catalogue about Sanskrit Ayurveda manuscript. C C R S ने जो बनाया है वो पब्लिश भी करा है catalogue. Organisation for preservation and cataloguing of manuscript, जैसे नेशनल मिशन फॉर मैन्युस्क्रिप्ट है, नेशनल आर्काइव्स ऑफ इंडिया है, Indian National Trust for Art and Cultural Heritage, Institute of Asian Study Chennai specialises in Tamil script, Foundation of Revitalisation of Local Health Tradition. अब इसमें क्या N M M, N A I, INTACH, इनका जो है आप फुल फॉर्म याद रखिएगा। कई बार पूछा, पूछ लेते हैं कि एन एम एम क्या है या फिर एन ए आई क्या है या फिर इंटैक क्या है। जैसे इंटैक नेशनल किस चीज़ से रिलेटेड है, आपसे ऐसे पूछ सकते हैं कि इंटैक जो ऑर्गेनाइजेशन है वो किस चीज़ से रिलेटेड है, तो वो हो गया हमारी preservation and cataloguing of manuscript. तो आप ये शॉर्ट फॉर्म्स जो हैं ये देख लीजिएगा।
मैंने जो इस चैप्टर में हाईलाइट करा है वही एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी जिसका इंटरेस्ट है वो पूरा चैप्टर पढ़ सक-, पढ़ सकता है। इसके बाद आता है पब्लिश्ड मैन्युस्क्रिप्ट। जो अब तक मैन्युस्क्रिप्ट पब्लिश हो चुकी है वो कौन सी है? आयुर्वेद सूत्रनी, अ, पर्याय पाद मंजरी, अ, वैद्य संहिता सारणव और अमरकोश। तो ये जो है हमारी पब्लिश्ड मैन्युस्क्रिप्ट है। अनपब्लिश्ड में जैसे अश्विनी कुमार संहिता, आयुर्वेद गमा और माधव चिकित्सा, नाड़ी शास्त्र संग्रह और रस अवतार। तो ये जो है हमारी अनपब्लिश्ड मैन्युस्क्रिप्ट है। इसके बाद हमारा शुरू होता है डाटा माइनिंग। वो मैं नेक्स्ट लेक्चर में लूँगी क्योंकि डाटा माइनिंग थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, तो फिलहाल के लिए थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you.